आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हमें क्वेश्चन में गिवन है if C zero plus C one plus C two up to C N equal to one twenty eight और वैल्यू किसकी पूछी है? C zero minus C one by two plus C two by three minus C three by four. ठीक है, अल्टरनेट साइन चेंज हो रहा है। और यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो सी जीरो का मतलब है सी आर का मतलब एन सी आर, ठीक है, ये तो नोन है, ठीक है, ये तो हमें पता होता है कि सी आर यानी N C R. So basically first line में क्या लिखा हुआ है, N C zero plus N C one plus N C two up to N C N, ये वन ट्वेंटी एट। तो हमें पता है इसका सम क्या होता है, ये समथिंग एक्स प्लस वाई, अगर मैं देखूँ एक्स प्लस वाई की पावर एन होता है, एन सी जीरो एक्स की पावर एन वाई की पावर जीरो समथिंग ये फॉर्म होता है। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, put x equal to y equal to one put करता हूँ, तो ये वन प्लस वन की पावर जो एन आता है, ये N C zero plus N C one, क्योंकि जो सारे कोफिशिएंट हैं वही बचेंगे, बाकी एक्स वाई जो टर्म है वो तो सब वन वन हो जाएंगे, ठीक है। तो N C two plus N C N बचता है, तो इसका सम होता है टू की पावर एन, और ये वन ट्वेंटी एट अपने को गिवन है, तो यानी एन कितना हो जाएगा सेवन, क्योंकि टू की पावर सेवन होता है वन ट्वेंटी एट, तो एन की वैल्यू आ गई, ये सी सेवन तक जा रहा है बेसिकली, इतना तो पता चल गया, ठीक है। अब नेक्स्ट लाइन में देखते हैं C zero minus C one by two, C zero minus C one by two plus C two by three minus C three by four, ठीक है। पहली बात तो अल्टरनेट साइन है, तो अल्टरनेट साइन का कि अगर मैं वन प्लस एक्स की पावर एन का एक्सपेंशन देखता हूँ तो ये होता है मेरा, देखिए एन सी जीरो एक्स की power zero plus N C one x plus N C two x square, ठीक है, इस तरह जाता है। अगर वन माइनस एक्स की पावर एन का एक्सपेंशन देखूँ तो क्या जाएगा, एन सी जीरो एक्स की power zero minus N C one x, ठीक है, ऑड पे नेगेटिव आएगा, plus N C two x square, ठीक है। फिर जैसे ही ऑड आएगा थ्री आएगा तो क्या आएगा, नेगेटिव चला जाएगा, फिर N C three x cube minus one की power n N C n x की पावर एन, इस तरह आता है, ठीक है। सो सिमिलरली हमारे पास देखिए एन सी जीरो है, सी ये है, एन सी वन है, सी माइनस का, ये टू है, सी टू है प्लस का, सी थ्री है माइनस का, बट ये नीचे वन टू थ्री फोर आ रही है, ये कैसे आएंगे। अब यहाँ पे पावर क्या है, एक्स की वन है, यहाँ पावर टू है, यहाँ पावर थ्री है, ये देखिए जितनी ऊपर पावर है ना उसमें एक ऐड कर दूँ तो ये टू मिलेगा। यहाँ पे अगर टू है तो नीचे आ रहा है थ्री, यहाँ अगर थ्री है तो नीचे आ रहा है फोर, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो क्या रहा है एक्चुअली में, अगर मैं इसको इंटीग्रेशन करने पे होता है ये तो, कि अगर कोई x है उसका अगर इंटीग्रेट करूँ तो ये क्या आता है एक्स स्क्वायर बाई टू, ठीक है।
तो यही तो होता है, यहाँ पे इंटीग्रेट करने पे होता है। जितनी अगर पावर वन है तो नीचे चली जाती है वन प्लस वन टू, ठीक है। एक्स की पावर एन का इंटीग्रेशन होता है n plus one upon n plus one, एक पावर नीचे तभी ऐड होता है, ठीक है, पावर में। सो इसी तरह इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं इंटीग्रेट करूँ एक्स के रेस्पेक्ट में इसको भी dx और इसको भी, ठीक है, तो ये मेरे पास क्या बनेगा, वन माइनस एक्स की power n plus one upon n plus one, और माइनस एक्स का होगा माइनस लग गया आगे। ये देखिए C zero n C zero into one का x minus n C one into x का एक्स स्क्वायर बाई टू आ गया ना यहाँ पे, n C two into x cube by three minus n C three into x की पावर फोर बाई फोर, ठीक है। अब यहाँ पे put x equal to one, जैसे ही मैंने वन पुट किया तो, और एन की वैल्यू तो मेरे को सेवन थी, वन पुट किया तो वन माइनस वन तो जीरो आ गया इधर, और इधर आ गया n C zero minus n C one by two plus n C two by three minus n C three by four, ठीक है। तो ये अप टू एन तक, तो इसकी समेशन जीरो आ गया, यानी एन से इंडिपेंडेंट है, तो यानी ये जीरो आ गया। अगर ये वैल्यू, ये ऊपर वाला कंडीशन दिया ना होता तब भी ये जीरो ही होता।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।